नमस्कार, स्वागत है आपका NewZ World India में। मैं हूं आपके साथ भारती सिंह। नजर डाल लेते हैं खास खबरों पर। कोरोना के चलते इस बार 26 जनवरी को होने वाली गणतंत्र दिवस परेड में कई बदलाव हुए हैं। इस बार गणतंत्र दिवस समारोह में कोई मुख्य अतिथि नहीं होगा। कोरोना महामारी के प्रकोप के कारण ब्रिटेन के पीएम बोरिस जॉनसन के बतौर अतिथि आने में असमर्थता जताने के बाद सरकार ने यह फैसला लिया है। यह चौथा अवसर होगा जब देश का गणतंत्र दिवस समारोह बिना मुख्य अतिथि के होगा। इससे पहले उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ तिरपन और 1966 में गणतंत्र दिवस समारोह के लिए किसी को मुख्य अतिथि नहीं बनाया गया था। इसके अलावा तीन बार इस समारोह के दो-दो मुख्य अतिथि थे, जबकि दो वर्ष पूर्व 2018 में 10 एशिया देशों के शासन अध्यक्षों को समारोह का मुख्य अतिथि बनाया गया था। साल 1956, 1968 और 1974 में समारोह के दो-दो मुख्य अतिथि थे। ब्रिटिश प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने मंगलवार को पीएम मोदी से फोन पर बात कर बतौर मुख्य अतिथि आने में असमर्थता जताई थी। इसके लिए उन्होंने ब्रिटेन में कोरोना के नए स्ट्रेन का हवाला दिया था। यात्रा रद्द करने के लिए खेद जताते हुए उन्होंने कहा कि स्थिति में सुधार होते ही वे भारत की यात्रा करेंगे। गणतंत्र दिवस समारोह में इस बार कोरोना प्रोटोकॉल और सादगी का खासा पालन किया जाएगा। इस अवसर पर निकलने वाली परेड इस बार पहले की तुलना में आधी यात्रा करेगी। इसके अलावा इस बार सीमित संख्या में ही लोग परेड का आनंद ले पाएंगे। पहाड़ों पर जोरदार बर्फबारी हो रही है और उत्तर भारत में घने कोहरे ने मुसीबत बढ़ा दी है। जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड और हिमाचल में बर्फबारी के चलते हालात बेहद मुश्किल हो गए हैं। जम्मू श्रीनगर हाईवे बर्फ की मोटी परत की वजह से लगातार पांचवें दिन भी ठप रहा। जम्मू कश्मीर के कई जिलों में बर्फीले तूफान की चेतावनी जारी की गई है। बादल छाए रहने की वजह से पिछले कुछ दिनों में मैदानी इलाकों में न्यूनतम तापमान में बढ़ोतरी दर्ज की गई है। आईएमडी के क्षेत्रीय पूर्वानुमान केंद्र के मुख्य कुलदीप श्रीवास्तव ने बताया कि वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की वजह से 9 जनवरी यानी आज से शहर में बहुत हल्की बारिश हो सकती है। उसके बाद आसमान में बादल छाए रहेंगे। इसके बाद मैदानी इलाकों में बर्फीली पहाड़ों से उत्तरी पश्चिमी हवाओं के आने से दिल्ली के न्यूनतम तापमान में 4 से 5 डिग्री सेल्सियस की गिरावट दर्ज की जा सकती है। MUMBAI के जुहू पुलिस स्टेशन में BMC ने अभिनेता सोनू सूद के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई है। BMC ने आरोप लगाया है कि सोनू सूद ने बिना अनुमति के 6 मंजिल आवासीय इमारत को कथित रूप से होटल में बदल दिया है। इसी मामले को लेकर शिकायत दर्ज की गई है। BMC ने पुलिस से आग्रह किया है कि सोनू के खिलाफ मामला दर्ज करें। BMC ने कहा है कि पुलिस एमआरटीपी एक्ट के तहत सोनू सूद पर केस दर्ज करें। इससे पहले भी BMC ने अवैध निर्माण को लेकर सोनू सूद को नोटिस जारी किया था। अधिकारियों के मुताबिक सोनू सूद इस नोटिस के खिलाफ सिविल कोर्ट भी पहुंचे थे, लेकिन उन्हें वहां से कोई राहत नहीं मिली थी। हालांकि सोनू सूद ने इन आरोपों को नकारा है। एक्टर ने कहा है कि जो भी बदलाव हुए हैं उसके लिए BMC से अप्रूवल लिया गया था। ये approval Maharashtra coastal zone मैनेजमेंट अथॉरिटी से होना था। कोविड 19 की वजह से ये अप्रूवल नहीं मिल पाया। हमारी तरफ से कोई अनियमितता का मामला नहीं हुआ है। मैंने हमेशा कानून का पालन किया है। ये होटल कोविड 19 के समय कोरोना वॉरियर्स के लिए घर बनाया गया था। अगर अनुमति नहीं मिलती तो मैं इसे फिर से आवास की तरह बना दूंगा। मैं BMC के खिलाफ बॉम्बे हाई कोर्ट में अपील करूंगा। Bihar की राजधानी पटना में एक ऐसा मामला सामने आया है जिसके बारे में जानकर कोई भी चौंक उठेगा। यहां बैंक में पैसे निकालने एक मुर्दा पहुंच गया, जिसे देखते ही अधिकारियों में हड़कंप मच गया। किसी को भी सुनकर ये कहानी डरावनी लगेगी, लेकिन ये चौंकाने वाली खबर है। पूरी घटना राजधानी पटना के शाहजहानपुर थाना इलाके की है, जहां सिगरियावा गांव के पास कैनरा Bank में उस वक्त अफरा तफरी मच गई जब अर्थी पर लेटे शख्स के अकाउंट से पैसे निकालने के लिए कहा जाने लगा। बताया जा रहा है कि गांव के ही रहने वाले 55 वर्षीय महेश यादव की मंगलवार 5 जनवरी को मौत हो गई थी। महेश का अंतिम संस्कार करना था, लेकिन इसके लिए किसी के पास पैसे नहीं थे। ऐसे में गांव वाले Bank पहुंचे और वहां जाकर महेश के खाते में जमा पैसे देने की मांग करते रहे, मगर Bank के अधिकारियों ने ऐसा करने से साफ इनकार कर दिया। कैनरा Bank के अधिकारियों के सामने नियम कायदे का पेच फंस रहा था। ऐसे में जब Bank से पैसे की निकासी नहीं हो पाई तो गांव वाले महेश यादव की अर्थी लेकर ही Bank पहुंच गए। इसके बाद तो पूरे Bank में हड़कंप मच गया। बताया जा रहा है कि लगभग तीन घंटे तक महेश का शव Bank में ही पड़ा रहा। आखिर में मामले को शांत करने के लिए मैनेजर ने अपनी ओर से दस हजार रुपए दिए और जैसे तैसे लोगों को समझा बुझाकर अंतिम संस्कार के लिए भेज दिया। फिलहाल खास खबरों में इतना ही। जुड़े रहिए NewZ World India के साथ। अगर आपको हमारी रिपोर्ट पसंद आई तो इसे लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।